हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम बात करेंगे बीम बैलेंस की। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन आता है जिसमें ये पूछते हैं कि किसी फॉल्स बैलेंस से किसी बॉडी का ट्रू वेट या ट्रू मास किस तरह फाइंड करेंगे। एक्चुअली उसी क्वेश्चन का हमको जवाब चाहिए। तो पहले समझते हैं कि ये बीम बैलेंस होता क्या है। तो शायद आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, बीम बैलेंस सभी ने देखा हुआ है। जो सब्जी वाले के पास तराजू होती है उसी को फिजिक्स में कहते हैं बीम बैलेंस। बीम बैलेंस उसी को कहते हैं फिजिकल बैलेंस। फिजिक्स लैब में भी आप इसको देखते हैं। तो बीम बैलेंस किस फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करती है, सबसे पहले यह दिमाग में होना चाहिए। इट मेजर्स मास, मास और weight of a body. Mass यदि आपको कैलकुलेट हो जाता है यदि आपसे मास, तो उसमें बस जी का मल्टीप्लिकेशन करना है तो वेट भी मेजर हो जाएगा। तो इट मेजर्स मास और वेट। फिर बीम बैलेंस ये एक सिंपल मशीन है। आपने सिंपल मशीन्स में लीवर पढ़ा हुआ है। Lever is a type of simple machines. Lever ये लिवर नहीं है, लिवर होता है बायोलॉजी में, यह है लीवर, और लीवर होता है तीन टाइप का, first, second and third type. तो बच्चों को अक्सर मैं कहता हूं कि इसको आप इस तरह याद रख सकते हैं, let F W P, F W P centre at B. इसमें से एफ क्या है, तो एफ है fulcrum, F is fulcrum, W is load and P is effort. Fulcrum, load and effort. अब बीम बैलेंस ये इस तरह का दिखाई देता है। क्या होते हैं इसके पार्ट्स? तो एक होती है बीम, एक रॉड, हॉरिजॉन्टल रॉड, दो होते हैं स्केल पैंस। जब वो सब्जी वाला सब्जी तौलता है तो किसी एक पैन में वो सब्जी को रख देता है, तब ये रॉड इस पॉइंट के अबाउट, इसको हमने लिखा हुआ है पॉइंटर, इसी को आप बोल सकते हो फलक्रम। तो जब एक पैन में वो सब्जी वाला सब्जी रखता है तब होता क्या है, एक फोर्स एक्ट करेगा डाउनवर्ड्स डायरेक्शन में इस एंड पर, तो एक मोमेंट पैदा हो जाएगा। ये रॉड इस पॉइंट के अबाउट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट हो जाएगी। फिर वो सब्जी वाला क्या करता है, दूसरे पैन पर कुछ बाट रखकर काउंटर पॉइज करता है। ये टर्म आपको सुनाई देगी, काउंटर पॉइज करता है और वापस उस बीम को बना देता है वो हॉरिजॉन्टल। ये पॉइंटर ठीक वर्टिकल होता है, तब बाट और वो सब्जी दोनों के मास या दोनों के वेट्स इक्वल होते हैं। तो बीम बैलेंस ऐसी दिखाई देती है, तीन उसके पार्ट्स हैं। एक होती है बीम, स्केल पैंस और एक होता है पॉइंटर या फलक्रम। अब सब्जी उसको यदि हम लोड मान लें और बाट जो है उनको यदि हम एफर्ट मान लें, तो आप देख रहे हैं कि फलक्रम ये लोड और एफर्ट के बीच में है। तो ये किस टाइप का लीवर हो जाएगा? ये हो जाएगा फर्स्ट टाइप का लीवर, जिसमें फलक्रम डब्ल्यू और पी यानी लोड और एफर्ट के बीच में होता है। सी सॉ भी इसी टाइप का लीवर है। तो याद रखेंगे कि beam balance is first type of lever, first type of lever. कोशिश करेंगे इसको लीवर बोलें तो फर्स्ट टाइप का लीवर है। तो क्या क्या याद रखेंगे कि बीम बैलेंस मास या वेट मेजर करता है, ये फर्स्ट टाइप का लीवर है, इस तरह का दिखाई देता है। फिर ये बेस्ड है on the principle of moments. Moment मतलब ये एक फिजिकल क्वांटिटी है, मोमेंट मतलब turning effect of the force. जैसा मैंने अभी आपसे कहा था कि मान लो इन पैंस के ऊपर अभी कोई वेट मास पुट नहीं किए हैं, तब ये रॉड है हॉरिजॉन्टल। जैसे ही इस पैन के ऊपर कुछ ऑब्जेक्ट रखेंगे तो क्या होगा, इस पॉइंट के अबाउट उस ऑब्जेक्ट का वेट यानी फोर्स मोमेंट प्रोड्यूस करेगा, ये रॉड घूमने लगेगी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। और यदि इसके ऊपर बाट रखकर उसे काउंटर पॉइज करेंगे तो एक मोमेंट लगने लगेगा एंटी क्लॉक डायरेक्शन में। और इस पॉइंट के अबाउट वो क्लॉक और एंटी क्लॉक मोमेंट्स का सम यदि जीरो मिलेगा तो ये रॉड हो जाएगी परफेक्टली हॉरिजॉन्टल। इसी प्रिंसिपल पर ये बीम बैलेंस वर्क करती है। तो याद रखो कि बेस्ड है on the principle of moments. अब हम ये समझेंगे कि किसी बीम बैलेंस के गुड बैलेंस होने के लिए, अच्छी बैलेंस होने के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या-क्या नेसेसिटीज हैं किसी बीम बैलेंस के गुड बैलेंस होने के लिए। Requisites of a good balance. तो चार कंडीशंस हैं, उसे ट्रू होना चाहिए, बी सेंसिटिव होना चाहिए, सी स्टेबल और डी रिजिड। अब इनको वन बाय वन हम समझते हैं और याद रखेंगे ताकि कोई थियरी का क्वेश्चन आने पर उसका आंसर हमें मालूम हो। सबसे पहले a balance is said to be true if its beam remains horizontal. इन चारों को आप अच्छे से रीड कर लेना, थियरी का कोई क्वेश्चन आने पर वो भी आपसे बन जाना चाहिए। A balance is said to be true if its beam remains horizontal when the pans are empty or equal weights are placed on them. ये पहली रिक्वायरमेंट है या पहली शर्त है गुड बैलेंस की, उसको ट्रू होना चाहिए। और ट्रू होने के लिए क्या है, जब पैंस के ऊपर हम कोई मास पुट नहीं करें, कोई वेट पुट नहीं करें या उनको एम्प्टी रखें, तब उस रॉड को परफेक्टली हॉरिजॉन्टल होना चाहिए। ये पहली शर्त हो गई।
फिर a balance is said to be sensitive. Sensitive उसको कब कहते हैं? जब दोनों वेट्स जो हम दो पैंस पर, स्केल पैंस पर रखते हैं, उनके बीच स्लाइट भी डिफरेंस हुआ तो क्या होगा, बहुत ज्यादा उस रॉड को डिफ्लेक्ट हो जाना चाहिए। A balance is said to be sensitive if for small difference in weights there must be a large deflection of the beam. For a beam balance to be sensitive, the beam should be long, light. क्या होना चाहिए कि जरा सा भी वेट का डिफरेंस होने पर उस रॉड में बहुत ज्यादा डिफ्लेक्शन आ जाना चाहिए। और सेंसिटिव होने के लिए उस रॉड को हमें रखना पड़ेगा लॉन्ग और लाइट। उसके अलावा its CG should be as near the fulcrum as possible. CG उस बीम बैलेंस की फलक्रम से बहुत क्लोज होना चाहिए। इस शर्त को जरूर याद रखो। C, a balance is said to be stable. Stable का मतलब क्या है कि यदि सब्जी और बाट रखकर उस बीम को हमने हॉरिजॉन्टल बनाया हुआ है, सपोज जैसे ही हम बाट हटाएँ या सब्जी को हटाएँ तो उस बीम को जल्दी से हॉरिजॉन्टल हो जाना चाहिए। ऐसा यदि हो रहा है तो हम बोलेंगे कि वो स्टेबल है। और स्टेबल होने के लिए क्या होना चाहिए? If it quickly returns to its position of rest after being deflected, for a balance is to be stable, CG of the beam should be as below as fulcrum as possible. उस बीम बैलेंस की सीजी या उस बीम की सीजी फलक्रम से जितना हो सके दूर होना चाहिए। जबकि यहाँ हमने क्या बोला था कि CG should be as near as fulcrum, यानी इससे बिल्कुल ऑपोजिट है ये वाली शर्त, opposite to what is required for a balance to be sensitive. और ये दोनों बात एक साथ नहीं हो सकती, इसलिए हम बोलते हैं, क्या कहते हैं कि a balance which is sensitive can not be stable. जो सेंसिटिव है वो स्टेबल नहीं हो सकती। तो ये तीन शर्तें और चौथी बड़ी आसान है, a balance is said to be rigid if it is sufficiently strong and does not bend after under a weight is to be carried. तो रॉड को मजबूत होना चाहिए। तो चार शर्तें, ट्रू, सेंसिटिव, स्टेबल और चौथा है रिजिड। तो ये चार शर्तें जो पूरी करती है बैलेंस उसको कहते हैं गुड बैलेंस। अब इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट ये बात है, ट्रू बैलेंस के लिए क्या याद रखो कि जब पैंस एम्प्टी हो या उनके ऊपर इक्वल वेट्स पुट किए हो तब बीम को होना चाहिए परफेक्टली हॉरिजॉन्टल। अब मैथमेटिकली इस शर्त को हम एस्टैब्लिश करेंगे अगली स्लाइड में। Conditions for a balance is to be true. तो पहले ट्रू बैलेंस की शर्तें आ जाएँगी, तब हम समझ पाएँगे कि फिर फॉल्स बैलेंस कौन सी होती है। तो यहाँ पर मैं एक बैलेंस ड्रॉ करता हूँ और अब हमको उसका वो वाला फिगर नहीं बनाना है, सिंपली हम एक रॉड दिखाएँगे और ये दिखाएंगे फलक्रम जिसके अबाउट ये रॉड घूम सकती है। ये लेंथ L1 और ये लेंथ है L2। इसको यदि A बोले, इसको B बोले, तो ये जो है AF, ये है L1 और FB है L2। और ये वो दो स्केल पैंस पर रखे हुए वेट्स हो गए W1 and W2। ऐसी हम शो करेंगे बैलेंस, और हम निकाल रहे हैं mathematical conditions for a balance to be true. तो अब आपको पता है कि इस F के अबाउट मोमेंट्स को कैसा होना चाहिए, जीरो। कितने मोमेंट्स प्रोड्यूस होंगे, दो, क्योंकि दो फोर्सेस हैं। वेट का मतलब हमेशा याद रखो वो होता है फोर्स, क्योंकि वो है m into g, mass into acceleration due to gravity, मतलब फोर्स इज अ वेक्टर, उसमें डायरेक्शन होती है, वो एक वेक्टर है। तो यहां दिखाया हुआ है हमने ये W2 डाउनवर्ड्स और ये है W1। ये दोनों वेट्स इस पॉइंट के अबाउट कितना मोमेंट प्रोड्यूस करते हैं, पहले हम निकालेंगे उसका मैग्नीट्यूड, और फिर दो ही तरह के मोमेंट्स पॉसिबल होते हैं, क्लॉक और एंटी क्लॉक। तो उसमें से क्लॉकवाइज जो मोमेंट होगा उसे नेगेटिव बोल देंगे, तो एंटी क्लॉक वाला हो जाएगा पॉजिटिव। तो हम निकाल रहे हैं, अब हम निकाल रहे हैं नेट मोमेंट। नेट मोमेंट कितना होगा, आप आगे हायर क्लासेस में आप उसको टाउ से डिनोट करेंगे, मोमेंट को डिनोट करते हैं टाउ से। अभी नेट मोमेंट निकालते हैं, कैसे निकालेंगे नेट मोमेंट? नेट मोमेंट निकालने के लिए वो फोर्स और जिस पॉइंट के अबाउट ये रॉड रोटेट हो रही है, इस फोर्स से उसकी देखना होगी परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो ये होगा W2 into L2, इसका मोमेंट, और इसका मोमेंट कितना होगा W1 into L1, और इन दोनों को ऐड कर देंगे साइन के साथ, साइन के साथ ध्यान देना। तो W1 into L1, W1 into L1, ये हुआ इसका मोमेंट। और ये कैसा है, ये है क्लॉकवाइज। अब ये क्लॉकवाइज है एंटी क्लॉकवाइज, ये कैसे पता करते हैं? तो उसका एक तरीका ये है कि सबके घर में इस तरह का एक स्पैनर होता है, है ना, इसको ध्यान से समझना, ध्यान से समझना इसको। एक स्पैनर होता है इस तरह का, जिससे हम नट वगैरह ओपन करते हैं, है ना, सबके घर में होता है। तो वो स्पैनर हम कंसिडर करेंगे। इस स्पैनर का माउथ उस पॉइंट पर रख देंगे जिसके अबाउट हमको मोमेंट फाइंड करना है, मतलब उसकी डायरेक्शन फाइंड करना है। ऐसा रख दिया उसे, उसके माउथ को इधर रख देंगे और इस बार के ऊपर जिसका हैंडल है, बार के ऊपर ऐसा फोर्स लगाएंगे या इमेजिन करेंगे कि उसके ऊपर ऐसा फोर्स लगा, तब ये रॉड किस तरह घूमती है, एंटी क्लॉकवाइज।
यानी ये W1 जो फोर्स है वो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट प्रोड्यूस कर रहा है, तो इसके साथ में यहाँ पर लिख देते हैं एंटी क्लॉकवाइज। ऐसा करने से ये हो गया उसका मैग्नीट्यूड और एंटी क्लॉकवाइज हो गई उसकी डायरेक्शन। अब इसका मोमेंट कितना होगा, W2 into L two, W two इसमें ऐड करूंगा मैं W two into L two, ये होगा मोमेंट एफ के अबाउट, और उसकी डायरेक्शन क्या होगी, तो आप स्पैनर को ऐसा रखना पड़ेगा, उसका माउथ इधर रखेंगे और उसकी रॉड पर ऐसा फोर्स लगाएंगे तो वो क्लॉकवाइज रोटेट करेगा, रॉड को क्लॉकवाइज रोटेट करेगा, तो यहाँ लिख देते हैं क्लॉकवाइज। अब दो ही तरह के मोमेंट होते हैं, मैं आगे तक के लिए आपको बता रहा हूं कि फिजिक्स में जब दो ही तरह की कोई क्वांटिटी दो ही टाइप की एग्जिस्ट करती है, जैसे चार्ज दो ही टाइप का होता है, तो फिर हम plus minus sign convention adopt करते हैं, ये बताने के लिए कि उनका टाइप ऑपोजिट है। माइनस का और प्लस का मीनिंग ये है कि ऑपोजिट टाइप के हैं। ऐसा फिजिक्स में बहुत जगह पर होता है, जब कोई क्वांटिटी केवल दो ही टाइप की पॉसिबल होती है तो प्लस माइनस साइन कन्वेंशन से हम प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं। तो W one L one anti clockwise है और डब्ल्यू टू एल टू है क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज को हम नेगेटिव साइन के साथ अक्सर ऐसा करते हैं, क्लॉकवाइज इनको नेगेटिव लेते हैं मोमेंट्स में और एंटी क्लॉकवाइज को लेते हैं पॉजिटिव। तो इसमें से डब्ल्यू वन एल वन को हम लिखेंगे पॉजिटिव साइन के साथ और इसे लिखेंगे नेगेटिव साइन के साथ, डब्ल्यू टू एल टू, ऐसी इक्वेशन बनेगी। अब प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट, या आपने देखा था कि ट्रू होने के लिए क्या रिक्वायरमेंट है कि जब इन पैंस के ऊपर इक्वल वेट पुट करें या पैंस खाली हो तब, तब क्या होना चाहिए, एफ के अबाउट नेट मोमेंट को जीरो होना चाहिए। इन अदर वर्ड्स ये रॉड हॉरिजॉन्टल होना चाहिए। ये डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू ये पैंस के ही वेट हैं, तो नेट मोमेंट को होना चाहिए जीरो। तो इससे कंडीशन निकल कर आ गई W one L one is equal to W two L two. हम मैथमेटिकली कंडीशंस निकाल रहे हैं for a balance to be true, तो ये इक्वेशन वन हो गई। फिर से मैं एक जल्दी से बोल देता हूँ, एफ के अबाउट हमने डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू के मोमेंट्स फाइंड किए, दोनों को जोड़ दिया, मतलब नेट मोमेंट निकाला, मोमेंट को साइन के साथ में लिखना है। वो दो टाइप का होगा, clockwise anti clockwise. W two कितना मोमेंट प्रोड्यूस कर रहा है, डब्ल्यू वन एल वन कैसा, anti clockwise. W two L two ये मोमेंट प्रोड्यूस करेगा डब्ल्यू टू, कैसा होगा वो, क्लॉकवाइज। दोनों को आपने ऐड किया, क्लॉकवाइज को नेगेटिव लिख लिया, इसको पॉजिटिव, माइनस साइन बीच में आ रहा है, नेट मोमेंट को जीरो होना चाहिए for the balance to be true.
तो ऐसी एक कंडीशन निकल गई। अब क्या किया हमने, अब दोनों पैंस में इक्वल वेट पुट कर दिया। मान लो W दोनों में पुट कर दिया, इसमें कितना हो गया weight, W1 plus W, W1 plus W into L1, ये मोमेंट होगा। अब और बाद में इसमें भी रखा है हमने W वेट, इसमें भी पुट किया है, तो W2 plus W into L2, ये इसने मोमेंट प्रोड्यूस किया। और मान लो रॉड अभी भी हॉरिजॉन्टल है, पहले हमने पैंस को एम्प्टी रखा था तब ये शर्त निकली थी, और अब क्या किया, इक्वल वेट्स पुट कर दिए दोनों तरफ, फिर भी रॉड यदि हॉरिजॉन्टल है तो ऐसी इक्वेशन आएगी। और इसको सॉल्व करें तो W1 L1 plus W L one is equal to W two L two plus W L two, ऐसी इक्वेशन आएगी। और इक्वेशन वन से ये दोनों क्योंकि बराबर हैं तो इनको कैंसिल किया जा सकता है। ये जब कैंसिल हो जाएँगे तो आएगा W L one is equal to W L two, W भी कैंसिल, तो एल वन बराबर एल टू हो जाएगा, एल वन बराबर एल टू हो गया। यानी ये दोनों लेंथ्स इक्वल होनी चाहिए, फलक्रम ठीक बीच में होना चाहिए, सेंटर में होना चाहिए फलक्रम को। तो L one is equal to L two हुआ, और इसको यहाँ सब्सटीट्यूट कर दें, यहाँ सब्सटीट्यूट कर दें एल वन एल टू, क्योंकि अब बराबर हो गए तो ये कैंसिल होकर W one is equal to W two हो जाएगा। यानी कुल मिला के दोनों पैंस के वेट इक्वल होने चाहिए और L one is equal to L two होना चाहिए, तभी फिर क्या होता है, फलक्रम ठीक बीच में होगा और उनके एम्प्टी होने पर पैंस के या इक्वल वेट पुट करने पर ये रॉड हॉरिजॉन्टल होगी। तो ये मैथमेटिकल उसकी कंडीशंस हैं। तो ट्रू बैलेंस आपको पता लग गया है, तो अब हम बात कर सकते हैं फॉल्स बैलेंस की। आगे बढ़ेंगे तो अब बात करेंगे how will find true weight of a body with the help of a false balance. अब ट्रू बैलेंस की आपको कंडीशंस मालूम है। ट्रू बैलेंस के लिए क्या होना चाहिए, W one equals to W two, W one is equal to W two and L one is equal to L two. और वो रॉड कैसी रहेगी, हॉरिजॉन्टल। पर फॉल्स बैलेंस यदि है और उससे किसी बॉडी का आपको वेट फाइंड आउट करना है, डब्ल्यू फाइंड आउट करना है, तो कैसे करेंगे? उसकी दो कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन क्या है, when the arms are equal, मतलब एल वन एल टू के बराबर है, but the scale pans are not of equal weights, मतलब W one is not equal to W two. एक कंडीशन फुलफिल हो रही है।
तो ये बैलेंस कैसी हो गई? फॉल्स बैलेंस। अब मान लो जिस बॉडी का आपको वेट फाइंड आउट करना है वो है W, यही हमको फाइंड करना है। किससे? फॉल्स बैलेंस है। ऐसी बैलेंस जिसमें L1 तो L2 के बराबर है, W1 W2 के बराबर नहीं है। तो इसको हम, एक मेथड होती है उसको कहते हैं डबल वेइंग, उस मेथड से इसको हम फाइंड आउट करेंगे W को। और ये जो फाइनल फॉर्मूला है इसको याद रखेंगे, न्यूमेरिकल आने पर डायरेक्टली उस फॉर्मूले में वैल्यूज पुट अप करके और आंसर फाइंड आउट कर लेंगे। तो करेंगे क्या, तो यह है वो आपकी बैलेंस, ये फलक्रम हो गया और ऐसा बोला हुआ है कि L1 L2 के बराबर है पर W1 W2 के बराबर नहीं है। तो क्या करेंगे, करेंगे ये कि जिस बॉडी का वेट हमको फाइंड आउट करना है उसको रख देंगे हम इस वाले पैन में, पैन वन में उसको रख देते हैं, पैन वन में रख देते हैं और काउंटर पॉइज करने के लिए इसमें रख देंगे हम कोई मास W2 डैश। ध्यान से आपने सुना होगा, ये फर्स्ट पार्ट है। क्या किया हमने, जिस बॉडी का वेट फाइंड आउट करना है उसको इसमें पुट किया, तो वेट कितना है टोटल, W1 प्लस W। ये W अननोन है, ये हमको नहीं पता, हमको W1 W2 मालूम है, L1 L2 मालूम है और वो इक्वल भी हैं। हमको W फाइंड आउट करना है तो हमने इसमें उसे रखा। टोटल वेट कितना हुआ W1 प्लस W, मोमेंट कितना प्रोड्यूस होगा इस F के अबाउट, तो वो होगा W1 प्लस W इंटू L1, ऐसा होगा। और काउंटर पॉइज करेंगे, काउंटर पॉइज करेंगे मतलब नेट मोमेंट को जीरो बनाएंगे, उसके लिए इसमें weight W2 dash put up किया ताकि ये रॉड हो जाए ठीक हॉरिजॉन्टल। तो दोनों मोमेंट्स बराबर कर दिए। फिर यह है कैसा एंटी क्लॉक, यह है क्लॉक, दोनों को बराबर कर दिया तो ऐसी एक इक्वेशन हमको मिलेगी, ऐसी इक्वेशन हमको मिली इंटू एल टू। मैं फिर से बोलता हूं, ये कैसी बैलेंस है, फॉल्स बैलेंस। क्यों? क्योंकि L1 तो L2 के बराबर है पर W1 W2 के बराबर नहीं है, और हमको किसी बॉडी का ट्रू वेट फाइंड आउट करना है W, तो उसको हमने इसमें रखा इस वाले स्केल पैन में। टोटल वेट, ये टोटल फोर्स कितना हुआ W1 प्लस W, मोमेंट कितना प्रोड्यूस हुआ W1 प्लस W इंटू L1, और काउंटर पॉइज करने के लिए इसमें वेट कुछ पुट किया, वो है W2 डैश, W2 डैश।
into L two. तो ये जो है ये अपेरेंट वेट जैसा हो गया। यहाँ हमने ऐड किया है W, यहाँ ऐड किया है W two dash, L one तो एल टू के बराबर है ही, यानी वो लाइक अपेरेंट वेट हो गया। ऐसा लग रहा है कि इसका वेट इतना है डब्ल्यू टू डैश। ये पहला पार्ट हो गया। अब क्या करेंगे, वो वेट जिसको मेजर करना है उसको इसमें रखेंगे, डब्ल्यू टू में रखेंगे, और मोमेंट कितना प्रोड्यूस होगा, ये पार्ट टू कर रहा हूं मैं, W two plus W into L two, ये मोमेंट प्रोड्यूस होगा। और काउंटर पॉइज करेंगे इसमें कुछ वेट रख के, तो कितना लिखना होगा मुझे यहाँ, W one plus W one dash into into L one, ऐसी इक्वेशन मिलेगी। और अब आप चाहें तो इसमें एल वन एल टू को तो कैंसिल कर ही सकते हैं, और टारगेट क्वांटिटी क्या है, डब्ल्यू है, याद रखेंगे। तो इसको कैंसिल किया मैंने, इसको कैंसिल किया, दोनों बराबर हैं क्योंकि कंडीशन दी हुई है एल वन एल टू के बराबर है। और अब क्या करें, अब हम इनको ऐड कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देते हैं। तो यहाँ क्या आएगा, इन दोनों को ऐड करें तो W one plus W two plus two W, ये ऐड कर रहे हैं हम, एडिंग वन एंड टू। तो वन और टू को ऐड किया तो W one plus W two plus two W is equal to, इधर क्या होगा, W one plus W two plus W one dash plus W two dash, ऐसा होगा। अब ये क्वांटिटी कैंसिल आउट हो जाएगी, ये दोनों ही टर्म्स कैंसिल। हमको चाहिए था डब्ल्यू, तो फाइनली डब्ल्यू कितना मिल गया, तो मिल गया W one dash plus W two dash upon two. और इसे हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हम अरिथमेटिक मीन। तो जो काउंटर पॉइज करने के लिए वेट हम पुट करते हैं उनका हमें अरिथमेटिक मीन ले लेना है, तो हमको मिल जाएगा ट्रू वेट, यानी दोनों अपेरेंट वेट्स का एवरेज या अरिथमेटिक मीन। तो किस तरह करेंगे एक्सपेरिमेंट, डब्ल्यू हमें फाइंड करना है, उसको रख देंगे इस पैन में, पैन वन में, और काउंटर पॉइज करेंगे बाय डब्ल्यू टू डैश, उसको नोट कर लेंगे। फिर डब्ल्यू को यहाँ रखेंगे इसमें पैन टू में, और काउंटर पॉइज करेंगे with the help of W one dash. W one dash plus W two dash upon two करने से हमको वो ट्रू वेट मिल जाएगा। इस मेथड को कहते हैं method of double weighing, method of double weighing. अब न्यूमेरिकल यदि आता है एग्जाम में, कोई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है, तो हम लैंग्वेज से समझ जाएंगे कि ये फॉल्स बैलेंस है, और फिर आंसर निकालना होगा तो आंसर तो बहुत जल्दी आ जाएगा आपका, W is equal to W one dash plus W two dash upon two. अब एक और करते हैं केस, अगला केस फॉल्स बैलेंस का।
फिर से true weight of a body with the help of a false balance. मान लो कि उस बॉडी का ट्रू वेट है W, वो हमें फाइंड आउट करना है। और फिर से हम बात कर रहे हैं फॉल्स बैलेंस की। पिछले केस में L1 L2 बराबर थे पर स्केल पैंस के वेट्स इक्वल नहीं थे। तब अपेरेंट वेट्स हम निकालते हैं W1 dash W2 dash और उनका ले लेते हैं अरिथमेटिक मीन। यहाँ पर केस टू क्या है, when the beam remains horizontal. Beam तो हॉरिजॉन्टल है, मतलब वो दिखने में तो ट्रू बैलेंस है, but neither arms are equal nor weights of the scale pans are equal. L1 L2 भी बराबर नहीं है, W1 W2 भी बराबर नहीं है, आर्म्स की लेंथ इक्वल नहीं है, दोनों पैंस के वेट्स भी इक्वल नहीं है, फिर भी वो रॉड हॉरिजॉन्टल है। ऐसी एक फॉल्स बैलेंस है और उस फॉल्स बैलेंस से हमको true weight W find out करना है। तो यहाँ बनाया मैंने उसको, यह है वो बीम, ये आर्म्स की लेंथ L1 L2, ये हो गए स्केल पैंस के वेट्स W1 and W2। तो जब ये पैंस खाली होंगे, इनके ऊपर कोई वेट नहीं रखा होगा, तब भी क्या होगा, तब भी ये रॉड हॉरिजॉन्टल होगी, यानी F के अबाउट नेट मोमेंट जीरो होगा। इसका मतलब W1 L1 is equal to है W2 L2, क्योंकि W1 यह है स्केल पैन वन का वेट, उससे प्रोड्यूस होगा एंटी क्लॉक मोमेंट, और W2 L2 ये होगा moment produced by the weight of scale pan two, वो होगा क्लॉकवाइज। दोनों बराबर होंगे, यानी वो दिखने में तो कैसी है, ट्रू बैलेंस। यहाँ लिखा हुआ है when the beam remains horizontal, पर ना तो L1 L2 बराबर है ना W1 W2 बराबर है। यहाँ पर वो भले ही बराबर आपको दिख रहे हैं पर अनइक्वल है L1 L2। अब क्या करेंगे, वो जो बॉडी जिसका वेट फाइंड आउट करना है, पहले ये इक्वेशन बना लिया, फिर उस W को रख देंगे इसमें स्केल पैन वन में, तो total weight W1 plus W हो जाएगा, मोमेंट कितना होगा टाइम्स L1 ऐसा होगा, और उसको काउंटर पॉइज करेंगे, उस मोमेंट के अगेंस्ट एक मोमेंट ऐसा प्रोड्यूस करेंगे कि वापस ये रॉड हॉरिजॉन्टल हो जाए। उसके लिए इसमें वेट पुट किया, मान लो W2 डैश, तो is equal to W2 plus W2 dash into क्या होगा L2। ये इक्वेशन टू हो जाएगी, ये हो जाएगी इक्वेशन टू। और इसको आगे सॉल्व कर दें इक्वेशन टू कहने से पहले, तो W1 L1 plus W L one is equal to W two L two plus W two dash L two, ऐसा होगा। इसको कैंसिल कर सकते हैं इक्वेशन वन के बेसिस पर। तो यहाँ से ऐसी एक इक्वेशन मिल गई हमको, W L one is equal to W two dash L two, this is equation two. और अब क्या करेंगे, तो ये था फर्स्ट पार्ट, ये सेकेंड पार्ट। और अब क्या करेंगे, अब हम उस अननोन वेट को, मतलब ही जिसका ट्रू वेट फाइंड आउट कर रहे हैं, उसको इसमें रख देंगे, और इसमें रख देंगे तो मोमेंट कितना होगा, W two plus W times L two, count up wise करेंगे इसमें डब्ल्यू वन डैश रखकर, तो W one plus W one dash times क्या होगा, एल वन, ऐसा होगा। आगे सॉल्विंग करेंगे तो W two L two, W one L one cancel out हो जाएंगे, यहां से मिलेगा W L two is equal to W one dash times L one, ये इक्वेशन थ्री, और इन दोनों के मैनिपुलेशन से वो आंसर आ जाएगा। अब क्या कर दें हम, हम इनको मल्टीप्लाई कर दें, multiplying equation two and three, multiplying two and three, multiplying two and three, two and three, और वो फाइनल फॉर्मूला याद रखेंगे तो फटाफट आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ से क्या होगा, ये W square L one L two is equal to, उधर आर एच एस में क्या हो रहा है, W one dash W two dash L one L two, L one L two cancel out, और डब्ल्यू हमें चाहिए तो डब्ल्यू इज इक्वल टू हो गया square root W one dash W two dash, W two dash, और इसे कहते हैं ज्योमेट्रिक मीन। जैसा पिछले केस में हमने उसे अरिथमेटिक मीन से याद रखा है, इसमें याद रखें ज्योमेट्रिक मीन, यानी आपको ये W one dash W two dash निकालने और बस ट्रू वेट के लिए उनका क्या ले लेना है आपको, ज्योमेट्रिक मीन। तो बहुत आसान सा क्वेश्चन होगा यदि आया तो, कुछ सेकंड्स में उसका आंसर निकल आएगा। उसकी लैंग्वेज से हम समझ जाएंगे कि ये वाला केस है, एल वन एल टू बराबर नहीं है, डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू बराबर नहीं है, still the rod is horizontal, तब W one dash W two dash या अपेरेंट वेट्स होंगे और इनका ज्योमेट्रिक मीन लेकर हमको ट्रू वेट मिल जाएगा। तो बहुत आसान से इसके ऊपर कोई क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। खैर क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो क्वेश्चन आपको इस तरह का पूछा जा सकता है कि एक फॉल्स बैलेंस है, और फॉल्स बैलेंस किसको हम मानेंगे, जिसमें एल वन एल टू बराबर नहीं है, डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू भी बराबर नहीं है, फिर भी वो रॉड हॉरिजॉन्टल है, ऐसी बैलेंस फॉल्स बैलेंस होती है। तो वो बोल रहा है किसी बॉडी को उससे तौलने पर एक बार आता है आठ ग्राम, एक बार आता है अठारह ग्राम, तो बताओ कि उस बॉडी का एक्चुअल वेट कितना है। एक्चुअली यहाँ बोल रहे होते हैं मास, पर बात वेट की हो जाती है, ये ग्राम का जी है। तो क्या लगाएंगे इसमें फॉर्मूला? फॉर्मूला आप जानते हैं, W is equal to under root W one dash plus W two dash, ये लगा देना है फॉर्मूला। तो बस इसको आगे सॉल्व करने के लिए बस आपको 18 टाइम्स 18 कर देना है, 8 टाइम्स 18 ऐसा हो जाएगा। और आगे इसको आप चाहें तो ऐसे सॉल्व कर लो, 8 इसको लिखो और इसको 9 टाइम्स 2 कर लो। इसका क्या फ़ायदा होगा, एट टू ज़ा होता है 16, उसका रूट फोर और 9 का स्क्वायर रूट थ्री, तो ये हो जाएगा 12 ग्राम। यानी एक्चुअली में वो बॉडी है 12 ग्राम की, और फॉल्स बैलेंस से तौलने पर एक पैन में उसे रखते हैं तो 8 ग्राम काउंटर पॉइज के लिए रखना पड़ता है, दूसरे पर रखेंगे तो दूसरे पहले वाले पर 18 ग्राम रखना पड़ता है। तो वो ना 8 ग्राम की है ना वो 18 ग्राम की है, बल्कि वो है 12 ग्राम की, और 12 ग्राम की है। इसको आप यदि मान लो कन्वर्ट करना चाहते हो डाइन में तो इसमें 980 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो 9 में आंसर आ जाएगा सी जी एस यूनिट्स में। एस आई में भी कन्वर्ट उसको कर सकते हैं। तो ये इसका आंसर होगा। ऐसा छोटा सा एक क्वेश्चन आ सकता है, पर ये फॉर्मूला पता होने पर वो विद इन नो टाइम आपसे सॉल्व हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, डन। अब आप
वो वाला क्वेश्चन लगाना कि वो जो
अब, अब क्या लगाएँगे, अब तो मैंने कर दिया ऐसे, काहे के लिए लगाना है, ऊपर लगा दोगे ऐसा
वैसे इसका अगला नहीं वो हमने दे दिया ना टाइप करके।
क्या फायदा है अब। अब क्या मैंने इतना सा था वो बस अच्छा लगता और क्या, अच्छा, और यही तो था, कर दिया मैंने अब।
यही क्वेश्चन अच्छा।